नमस्कार, मैं हूँ प्रशांत भारद्वाज और आप देख रहे हैं NewsroomPost. वित्त मंत्री nirmalasitharaman ने आज पांचवी बार अपना जो जब से वो वित्त मंत्री बनी हैं तब से उन्होंने पांचवी बार अपना बजट पेश किया है। इसके अलावा मोदी सरकार का नौवां ये बजट था और अब चूंकि अगले साल लोकसभा चुनाव होंगे, उसके बाद विधानसभा चुनाव उससे पहले 2023 में होंगे और इन तमाम चुनावों से पहले बहुत ही महत्वपूर्ण इस बजट को माना जा रहा था और सभी लोग ये कयास लगा रहे थे कि इस बार बजट में जो घोषणाएं सरकार की तरफ से की जाएंगी वो पॉपुलिस्टिक होंगी, यानी कि वो लोक लुभावन घोषणाएं होंगी और, अ, कुछ हद तक अगर, अगर हम इस बजट को देखें तो वैसा ही देखने को मिला भी है। कई सारी चीज़ें, कई सारे मोर्चे ऐसे हैं जिन पर सरकार ने जो पिछली बार से जो प्रावधान किए हैं, जो आवंटन किया है धनराशि का, पैसों का, वो ज़्यादा किया है और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जहां पर हमें कटौती देखने को मिली है। लेकिन वित्त मंत्री ने एक बड़ी बात कही थी बजट भाषण में कि हम पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने की ओर अग्रसर हैं, पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हमारा देश है। लेकिन, अ, इस सब के बीच में हमने ये भी देखा कि जो उन्होंने अनुमान बताया, जो एस्टिमेट बताया था फिस्कल डेफिसिट को लेकर के, वो 4.6% का था और, अ, जो रिवाइज्ड एस्टिमेट था वो 4.6% का था। लेकिन इसके अलावा, अ, हम जो ये देखें कि सरकार ने जिस तरीके से हर चीज़ को मैनेज किया है, कंट्रोल किया है, वो कहीं ना कहीं उसको लेकर के एक सवालिया निशान है कि किस तरीके से सरकार ने, अ, जो, अ, फिस्कल डेफिसिट था या फिर जो रेवेन्यू जनरेट करने का जो तरीका अपना सरकार का होता है उसको किस तरीके से कंट्रोल किया। यहाँ पर हम अपने कुछ सहयोगियों से भी बातचीत करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस बार के बजट में देश के आम आदमी से लेकर जो गरीब वर्ग है, जो निम्न मध्यम, निम्न मध्यम वर्ग है, उसको क्या कुछ मिला है और इसके अलावा जो रोजगार के मोर्चे पर अगर हम बात करें तो वहाँ पर हमें क्या दिखाई देता है कि सरकार ने जो फैसले लिए हैं बजट में, जो प्रावधान किए हैं, उससे रोजगार को लेकर के कहाँ तक हम ये कह सकते हैं कि, अ, देश में रोजगार का सृजन होगा। तो इन सभी मुद्दों पर हम बात करेंगे। हमारे साथ हमारे कुछ सहयोगी यहाँ न्यूज़ रूम में मौजूद हैं, उनसे हम, अ, बातचीत करते हैं। अ, मुकेश जी, आप बताइए कि मतलब रोजगार के मोर्चे पर सबसे पहले मैं आपसे सवाल करना चाहता हूं कि जो सरकार ने, अ, स्टार्टअप्स को लेकर के ऐलान किया है कि एक साल तक उनको अभी टैक्स में छूट रहेगी, उसके अलावा, अ, जो दूसरे स्किल इंडिया प्रोग्राम हैं या जो दूसरे एंटरप्रेन्योरशिप के प्रोग्राम हैं उनको लेकर सरकार ने बहुत ज़्यादा घोषणाएं नहीं की, खुलकर वित्त मंत्री ने कुछ नहीं कहा, लेकिन आप क्या मानते हैं कि ये कहीं ना कहीं बैकफायर तो नहीं कर जाएगा सरकार के लिए?
हम्म, हम्म। आ, देखिए प्रशांत, जैसा कि आपने अभी चर्चा की अपने स्टार्टिंग इसमें कि आ, सरकार से उम्मीद लगाई जा रही थी कि लोक लुभावन बजट होगा। हालांकि काफ़ी कया, कयास लगा रहे थे इस लाइन पे, क्योंकि कई कई राज्यों में चुनाव ड्यू हैं, अगले साल लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, लेकिन ओवरऑल जो आम धारणा जो देखकर बन रही है बजट की, वो ये दिख रहा है कि ये बजट आम आदमी का बजट है। इसमें सरकार ने खासकर पूरी जोर इस बात पर लगाया है कि विकास योजनाओं पर जो गरीबी गरीब तक तबके तक पहुंचे, गांव तक पहुंचे, किसानों तक पहुंचे, वहां तक सबसे ज़्यादा इनकी रीच पहुंचे। इसीलिए कई सारी फ्लैगशिप स्कीम है, जैसे पीएम आवास योजना है, जो एक निम्न वर्ग को केंद्रित करती हुई योजना है, उसमें आवंटन बढ़ाया गया।
रेलवेज पर आवंटन काफ़ी ज़्यादा बढ़ाया गया, एग्रीकल्चर की क्रेडिट स्कीम है उस पर काफ़ी बढ़ाया गया। तो कुल मिलाकर सरकार की ये कोशिश है जो अभी फ़िलहाल शुरुआत में दिख रहे हैं कि ये पूरी तरह से किसानों को लेकर, किसानों को साधने की, निम्न वर्ग को साधने की, ओवरऑल एक विकास की प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए उस लाइन में बजट है। जहाँ तक बात करें नई योजनाओं का, तो नई योजनाओं में एक एकलव्य योजना है जिसके सर, जिसके तहत सरकार ने नई भर्तियों की घोषणा की है। फिर उसके बाद विश्वकर्मा योजना है जिसमें जो कि हमारे देश के ऐसे कितने युवा वर्ग हैं जिनके पास स्किल्स हैं, पढ़ाई तो कर पाते हैं लेकिन वो स्किल्ड नहीं है। स्किल्ड तो उनको उनको स्किल्स डेवलप करने के लिए सरकार ने उस विश्वकर्मा योजना का ऐलान किया है। उसके तहत उन युवा युवाओं को ट्रेनिंग दी जाएगी। तो एक तरह से नया वर्कफोर्स तैयारी तैयार करने की पूरी तरह से तैयारी चल रही है।
मुकेश जी, दो ऐसे मोर्चे हैं जिन पर हम ये अक्सर देख रहे हैं पिछले नौ सालों से बल्कि, कि जो मोदी सरकार को अक्सर विपक्षी घेरते हैं और विरोधी जो हैं मोदी सरकार के, वो कहते हैं कि महंगाई और बेरोजगारी, ये दो ऐसे मोर्चे हैं जहां मोदी सरकार हमेशा थोड़ा बैकफुट पर दिखाई देती है। क्या आपको लगता है इस बजट में कुछ ऐसा ऐलान किया गया है, कुछ ऐसी घोषणाएं हैं जो इन दो मोर्चों पर सरकार को उबार पाएंगी?
देखिए, ये तो कोई इससे तो दो दो मत नहीं है कि सरकार वाकई आर्थिक संकट से जूझ रही है, बल्कि पूरा विश्व एक तरह से आर्थिक संकट से जूझ रहा है। यदि विरोधी विरोधियों का यह कहना है तो एक कुछ हद तक उनका कहना भी सही है, उचित है कि सरकार जितने जो वादे किए थे उस वायदे को अपने पूरे करने में अभी तक सक्षम नहीं हो पाई है। लेकिन कोशिश लगातार जारी है। एक आ, किसी एलिट क्लास से हटकर, एलिट क्लास से थोड़ा हटकर हर वर्ग को साधने की कोशिश की जा रही है। इस बजट से भी, जैसा कि सीतारमन ने कहा कि इस बजट से भी हमारी यही कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा बड़े आबादी तक हम पहुंच सकें, उनको बजट का लाभ पहुंचा सकें। तो आप आप देखेंगे तो एक तरह से बहुत ज़्यादा इसमें नया कुछ है तो नहीं। हालांकि सब सरकार का सबसे आखिरी बजट था, पूर्ण बजट सबसे आखिरी बजट था। काफ़ी उम्मीदें थीं कि काफ़ी बड़े बड़े ऐलान होंगे, नई ट्रेनें लॉन्च होंगी, लेकिन ऐसा कुछ देखने को नहीं आया। बट फिर भी ओवरऑल जो दिख रहा है कि एक स्टेटस को को बनाकर आगे चलने की कवायद है, कोशिश है, जिससे सबका सब जगह भला हो।